नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। हमेशा की तरह आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल Inspiring agricon tech पे। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे प्रेस रिलीज 23 अक्टूबर 2021 को यहाँ पे रिलीज हुई थी, जो कि nta national testing agency की वेबसाइट पे यहाँ पे बताई जा रही है। इसमें यहाँ पे जो डाटा आपके पास दिया गया है 2021 में यहाँ पे icar ug pg phd के लिए कितने स्टूडेंट्स अपीयर हुए थे, कितने स्टूडेंट्स ने यहाँ पे फॉर्म फिल किया था, तो वो सारा डाटा यहाँ पे है, तो जो मैं डिस्कस आपके साथ यहाँ पे करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बता दूँ, यहाँ पे जो icar AIEEA ug exam में यहाँ पे जो जनरल कैटेगरीज के स्टूडेंट्स थे 39,636, यानी कि 39,636 स्टूडेंट ने यहाँ पे जनरल कैटेगरी से फॉर्म फिल किया था। एससी कैटेगरी से 19,755 स्टूडेंट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया था, यानी कि 19,755 स्टूडेंट्स ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar ug exam में। अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करें, एसटी कैटेगरी में 10,467 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था, फॉर्म भरा था, यानी कि दस हज़ार चार सौ सतासठ स्टूडेंट यहाँ पे जिन्होंने अप्लाई किया था एसटी कैटेगरी से icar ug के लिए। और ओबीसी कैटेगरी से यहाँ पे 63,193, यानी कि 63,193 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था ओबीसी कैटेगरी से। अगर हम यहाँ पे बात करें जनरल ईडब्ल्यूएस से यहाँ पे ग्यारह हज़ार सात सौ सतानवे स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था, यानी कि 11,797 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar ug exam के लिए। अगर हम बात करें टोटल डाटा यहाँ पे निकालें तो icar ug में यहाँ पे जो फॉर्म फिल किया था स्टूडेंट ने, वो स्टूडेंट थे 1,44,848, यानी कि 1,44,848 स्टूडेंट ने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया था, फॉर्म फिल किया था icar ug entrance exam का। अगर हम यहाँ पे बात करें icar pg entrance exam की, तो इसमें जो जनरल कैटेगरीज के जो यहाँ पे स्टूडेंट थे, तो इन्होंने 6,370 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar pg के लिए, यानी कि 6,377 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था फॉर्म। और एससी कैटेगरी से icar pg के लिए 4,019, नाइन्टी नाइन स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar pg exam के लिए, यानी कि 4,099 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar pg exam के लिए। और एसटी कैटेगरी से यहाँ पे 2,308, यानी कि 2,308 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था एसटी कैटेगरी से icar pg के लिए। और ओबीसी से यहाँ पे 8,609 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था, यानी कि 8,609 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar pg के लिए। और जनरल ईडब्ल्यूएस से यहाँ पे 1,519, यानी कि 1,519 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था icar pg के लिए। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो यहाँ पे जिन्होंने अप्लाई किया था icar pg exam के लिए वो थे 22,912 स्टूडेंट, यानी कि 22,912 विद्यार्थी यहाँ पे थे, एस्पिरेंट थे, जिन्होंने icar pg के लिए यहाँ पे आवेदन किया था, अप्लाई किया था, जो फॉर्म भरा था। अगर हम बात करें icar AICE JRF SRF की बात करें तो इनमें जो स्टूडेंट यहाँ पे जनरल कैटेगरी से थे वो थे 3,282, यानी कि 3,282 स्टूडेंट ने जनरल कैटेगरी से I C R J R F S R F के लिए अप्लाई किया था और एस सी कैटेगरी से 1840 यानी कि 1840 ने यहाँ पे अप्लाई किया था। एस टी कैटेगरी से 882 यानी कि आठ सौ बाईस बासी स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था I C R J R F S R F के लिए। और ओ बी सी से यहाँ पे 3308 यानी कि 3308 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था I C R J R F S R F के लिए। और यहाँ पे ई जनरल ई डब्ल्यू एस से यहाँ पे सात सौ चौंतीस यानी कि seven hundred thirty four student ने यहाँ पे अप्लाई किया था I C R J R F S R F के लिए। और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पे टेन थाउजेंड फोर्टी सिक्स यानी कि दस हज़ार छियालीस स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था I C R J R F S R F के लिए। तो ये थे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने अप्लाई किया था, फॉर्म भरा था। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे डेट डाटा दिया गया है जो मेल्स कितने थे यहाँ पे जिन्होंने अप्लाई किया था, फीमेल कितनी थी, ट्रांसजेंडर कितने थे, तो यहाँ पे टोटल डाटा यहाँ पे भी दिया गया है, इसको आपको आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। और इसके बाद अगर हम बात करें कि कितने स्टूडेंट ने इस बार एग्जाम दिया था I C R U G P G and P H D का, तो यहाँ पे number of candidates who appeared in exam was as follows कि कितने स्टूडेंट अपीयर हुए थे। अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी से आई सी आर यू जी के लिए thirty three thousand two hundred fifty four student ने यहाँ पे एग्जाम दिया था, यानी कि तैंतीस हज़ार दो सौ चौवन स्टूडेंट ने यहाँ पे एग्जाम दिया था। एस सी कैटेगरी से sixty six thousand eighteen student ने यहाँ पे क्या दिया था, एग्जाम दिया था, यानी कि सोलह हज़ार अठारह स्टूडेंट ने यहाँ पे एस सी कैटेगरी से एग्जाम दिया था आई सी आर यू जी का। और एस टी कैटेगरी से यहाँ पे आठ हज़ार चार सौ उनतीस यानी कि eight thousand four hundred twenty nine student ने यहाँ पे एग्जाम दिया था। ओ बी सी कैटेगरी से fifty four thousand eight hundred seventy five student ने यहाँ पे एग्जाम दिया था, यानी कि चौवन चौवन हज़ार आठ सौ पचहत्तर जो स्टूडेंट थे इन्होंने S C O B C category से यहाँ पे I C R U G exam दिया था। और जनरल ई डब्ल्यू एस से यहाँ पे ten thousand four hundred seventeen यानी कि दस हज़ार चार सौ सतारह स्टूडेंट ने यहाँ पे I C R U G exam दिया था जनरल ई डब्ल्यू एस से। अगर हम बात करें टोटल I C R U G जिन्होंने एग्जाम दिया स्टूडेंट ने, वो थे one lakh twenty two thousand nine hundred ninety three यानी कि एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ तिरानवे स्टूडेंट ने दो हज़ार इक्कीस में यहाँ पे एग्जाम दिया था आई सी आर यू जी का। अगर हम आई सी आर पी जी की बात करें तो आई सी आर पी जी यहाँ पे अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी की five thousand seven hundred eighty six student ने यहाँ पे एग्जाम दिया था, यानी कि पाँच हज़ार सात सौ छियासी जो विद्यार्थी थे उन्होंने आई सी आर पी जी का एग्जाम दिया था। एस सी कैटेगरी से three thousand six hundred four ने दिया था, यानी कि तीन हज़ार छः सौ चार ने एस सी कैटेगरी से दिया था। एस टी से यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स स्टूडेंट ने यहाँ पे दिया था, यानी कि दो हज़ार छब्बीस स्टूडेंट ने यहाँ पे एस टी कैटेगरी से आई सी आर पी जी का एग्जाम दिया था। और ओ बी सी कैटेगरी से सात हज़ार नौ सौ सत्तर यानी कि seven thousand nine hundred seventy student ने यहाँ पे आई सी आर पी जी दिया था। और जनरल ई डब्ल्यू एस से यहाँ पे one thousand four hundred twenty five student ने यहाँ पे आई सी आर पी जी दिया था, यानी कि एक हज़ार चार सौ चौबीस स्टूडेंट ने यहाँ पे आई सी आर पी जी एग्जाम दिया था ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से। टोटल अगर हम बात करें आई सी आर पी जी की, तो आई सी आर पी जी में जो स्टूडेंट यहाँ पे इस बार अपीयर हुए थे एग्जाम में वो थे twenty thousand eight hundred eleven यानी कि बीस हज़ार आठ सौ ग्यारह स्टूडेंट ने यहाँ पे आई सी आर पी जी एग्जाम दिया था। अगर हम यहाँ पे बात करें I C R A I C E J R F S R F की बात करें, इसमें जनरल जो कैटेगरी थे उससे यहाँ पे जो स्टूडेंट यहाँ पे अपीयर अपीयर हुए थे एग्जाम में वो थे two thousand nine hundred six, यानी कि दो हज़ार नौ सौ छः स्टूडेंट ने यहाँ पे एग्जाम दिया था I C R J R F S R F का। और एस सी कैटेगरी से यहाँ पे one thousand five hundred fifty five student ने यहाँ पे एग्जाम दिया था, यानी कि एक हज़ार पाँच सौ पचपन विद्यार्थियों ने यहाँ पे J R F S R F का एग्जाम दिया था आई सी आर का। तो एस टी कैटेगरी से यहाँ पे सात सौ अड़तालीस यानी कि सेवन हंड्रेड फोर्टी एट स्टूडेंट ने I C R A I C J R F S R F का एग्जाम दिया था। और ओ बी सी कैटेगरी से सिक्स हंड्रेड एटी थ्री यानी कि छः सौ तिरासी विद्यार्थियों ने यहाँ पे I C R A I C E J R F S R F exam दिया था। और जनरल ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से यहाँ पे छः सौ तिरासी यानी कि सिक्स हंड्रेड एटी थ्री स्टूडेंट ने यहाँ पे I C R A I C E J R F S R F exam दिया था। और टोटल अगर हम बात करें I C R J R F की एस आर एफ की बात करें तो यहाँ पे टोटल स्टूडेंट्स जो थे इस बार अपीयर हुए थे एग्जाम में वो थे एट थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटीन यानी कि आठ हज़ार नौ सौ उन्नीस स्टूडेंट यहाँ पे I C R J R F S R F में अपीयर हुए थे। तो ये यहाँ पे डाटा है। बाकी यहाँ पे मेल्स कितने थे, फीमेल्स कितने अपीयर हुए थे, उसका डाटा भी यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे टोटल मैंने आपको बता दिया कितने स्टूडेंट इस बार अपीयर हुए थे। और यहाँ पे स्टूडेंट का डाउट्स भी था कि रैंक कैसे पता करें, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका फाइनल यहाँ पे डाटा निकल गया है कि आप रैंक भी यहाँ पे निकाल सकते हो कैसे। जो रैंक की कैलकुलेशन है उसका फॉर्मूला दिया गया है, जैसे आपका जो आपका स्कोर कार्ड आईसीआर का आया है उसमें आपका फॉर्मूला है, उससे आप अपनी रैंक भी निकाल सकते हो अगर आपको रैंक निकालनी हो। बट आप वेट कीजिए, रैंक भी आने वाली है, आपको इन्फॉर्म किया जाएगा इसी चैनल पे, Inspiring agricon tech चैनल पे। अगर कोई आपका डाउट्स हो, कोई भी कंफ्यूजन हो आईसीआर एग्जाम को लेकर या किसी भी एग्जाम को लेकर, एग्रीकल्चर बेस्ड जो एग्जाम हो उसको लेकर कोई भी डाउट्स हो, इंक्वायरी हो, तो आप इंस्टाग्राम पर जल्दी से फॉलो कीजिए। आपको इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कीजिए, आपको रिप्लाई जल्दी से जल्दी मिल जाते हैं। बाकी आप टेलीग्राम पर जल्दी से हमें फॉलो कीजिए, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट को हेल्प भी मिल रही है और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं। तो जल्दी से आप टेलीग्राम चैनल पर हमारा ज्वाइन कीजिए। इसी के साथ दोस्तों आगे भी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि दोस्तों समय समय पर मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।